आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bajaj Discover 125 STR के बारे में, जो कि यार आएगा प्रो वेरिएंट के साथ और ब्रांड जो है गाड़ी में काफ़ी सारे नए बदलाव करने वाला है। और यार सभी ब्रांड, चाहे वो जो भी हो, हीरो, होंडा, कोई भी हो भाई, सभी गाड़ियों में अच्छे अच्छे अपडेट आ रहे हैं। तो bajaj ऐसे में discover को वापस से रीलॉन्च करेगा काफ़ी सारे नए बदलाव के साथ। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और हाँ भाई, अगर आपको discover 125 की भाई सारी डिटेल्स चाहिए तो यार नीचे मैंने लिंक दे रखा है वेबसाइट का, वहाँ जाकर आप गाड़ी की सारे specs पढ़ सकते हैं और भाई जो सभी कलर्स हैं उन्हें आप देख भी सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले यार बात करते हैं गाड़ी का इंजन। तो भाई इसका जो इंजन है वो आपको 124.6 सीसी का four stroke air cooled single cylinder two valve मिल जाएगा, जो कि यार ये आपको एफआई इंजन मिलेगा। और यार ये गाड़ी आपको दे देगी 13 bhp तक का पावर और यार जो टॉर्क होगा वो आपको लगभग मिल जाएगा 11 एनएम का। गाड़ी आपको मिल जाएगी single cylinder five speed gear के साथ। और यार ये गाड़ी आपको लगभग दे देगी 60 से लेके 70 के आसपास का माइलेज। और यार जो टॉप एंड आएगा वो आएगा 110 तक का। और भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगी फ्रंट में डिस्क, पीछे आपको मिल जाएगा ड्रम। और यार इसकी भाई जो होंगे प्रोफाइल टायर के वो आपको मिल जाएंगे वाइडर भाई, आगे आपको मिल जाएगा 90 सेक्शन का टायर और यार पीछे आपको मिल जाएगा 100 या फिर 110 सेक्शन का टायर। और इसके भाई जो होंगे टायर्स वो अब आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे ट्यूबलेस, जो कि रहने वाले हैं 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ। और भाई जो डिज़ाइन है अलॉय का वो आपको पुराना वाला सेम मिल सकता है, जो कि आएगा 5 स्पोक के साथ। और भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगा टेलीस्कोपिक का फॉर्क, पीछे आपको मिल जाएगा मोनोशॉक एब्जॉर्बर, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा। बाकी यार पीछे आपको मिल जाएगा हगर गार्ड। और भाई गाड़ी की जो सीट है हो सकता है कि वो अब आपको स्प्लिट की देखने को मिल जाए। जी हाँ भाई। बाकी यार इसका भाई जो होगा हैंडल बार वो आपको सिंगल पीस ही मिलेगा। और भाई जो कंसोल है वो आपको सेमी ही मिलने वाला है भाई, bajaj डिजिटल तो नहीं दे सकता, कोई चांस ही नहीं है। तो यार आप लोग सेमी कंसोल लगा के चलो। बाकी यार गाड़ी में आपको मिल जाएगा एलईडी का लाइट, एलईडी के डीआरएल के साथ। और भाई इसका जो होगा टेल लाइट वो आपको मिलेगा एलईडी का। बाकी यहाँ जो होंगे इंडिकेटर्स वो आपको मिल जाएंगे हार्ड प्लास्टिक के साथ, जो कि रहेंगे हेलोजन के। बाकी यार भाई जो डायमेंशन है वो आपको पहले वाले के कंपैरिजन ही मिल जाएगा। भाई फ्यूल टैंक आपको मिल जाएगा 10 लीटर का, जो होगा वजन वो आपको मिल जाएगा 125 किलोग्राम का। और भाई जो होगा गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस वो आपको मिल जाएगा 170 किलोग्राम का भाई। गाड़ी में आपको चार पांच तरह के कलर वेरिएंट मिल जाएंगे भाई, जो कि आप वेबसाइट पर देख सकते हैं। और यार इसका भाई जो हैंडल बार है वहाँ पे आपको मिल जाएगा नकल गार्ड। बाकी यहाँ जो लेग गार्ड है उसमें भी आपको मिल जाएगा चेंज, जो कि रहेगा स्टंट वाली बाइक वाला। बाकी यार आपको मिल जाएगा गाड़ी में मोबाइल चार्जर भी। और ब्रांड इस गाड़ी को लॉन्च कर सकता है इस साल के फेस्टिवल सीजन में, तो यार आप लोग चाहो तो गाड़ी का वेट कर सकते हो। और भाई ये गाड़ी आपको लगभग मिल जाएगी अस्सी हज़ार रुपये के आसपास तक का एक शोरूम। तो भाई आप लोग चाहो तो वेट करो, वरना भाई जाकर आप Platina, Raider, N S one twenty five, Pulsar एक सौ पच्चीस भी परचेज कर सकते हो। तो भाई जो वीडियो है ना इसे आप कर दो लाइक, और यहाँ जो चैनल है साथ ही आप इसे भी कर लो सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यहाँ जय हिंदू, वंदे मातरम, बाय।